हेलो बच्चों, मैं vikash jangra VKC classes में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज का जो टॉपिक है हमारा क्लास इलेवेंथ का, वो है uniform circular motion. यानी इससे रिलेटेड हम इम्पोर्टेंट टर्म्स जो है उनको आज डिस्कस करेंगे। तो uniform circular motion क्या होता है? The object moves in two dimension. ठीक है, जब ऑब्जेक्ट टू डायमेंशन में मूव करता है तो उसे हम क्या कहते हैं कि वो ऑब्जेक्ट uniform circular motion में है। या फिर हम कह सकते हैं if body rotates in a circular path, जब बॉडी सर्कुलर पाथ के अंदर रोटेट करती हो किसके साथ, विद कांस्टेंट स्पीड या कांस्टेंट वेलोसिटी। ठीक है, जैसे प्लेन के अंदर हम मान ले कोई भी, ठीक है, प्लेन के अंदर जो डिस्टेंस होता है फिक्स्ड पॉइंट से वो हमेशा कांस्टेंट होता है। सन के चारों तरफ जैसे प्लेनेट मूव करते हैं, अर्थ जैसे रोटेट करने लग रही है, तो ये डिस्टेंस जो होता है वो हर बार क्या होता है, फिक्स होता है। ठीक है, कांस्टेंट होता है। किसी बॉल को इस प्रकार धागे के साथ बांध के और इसको ऐसे घुमाने लग जाओ यहाँ से इस प्रकार से, तो ये कैसा होगा, uniform circular motion होगा। ठीक है, तो ये होता है हमारे पास से सर्कुलर मोशन। तो इसके लिए कुछ डेफिनेशन है जो आपको पता होनी चाहिए। पहली डेफिनेशन आती है angular displacement. angular displacement को थीटा से डिनोट करते हैं। क्या होता है ये? The angle through which a position vector will sweep in a given interval. यानी किसी भी एंगल की बात करें हम, angular displacement की बात करें, तो वो एंगल जब पोजीशन वेक्टर जो है दिए गए टाइम के अंदर स्वैप करता है और आगे जाता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, angular displacement कहते हैं। या इसकी दूसरी डेफिनेशन आप ये भी कह सकते हो, angle traced out by a radius vector. एक रेडियस वेक्टर के द्वारा जितना एंगल ट्रेस आउट किया जाएगा at the centre of circular path. जैसे ये सर्कुलर पाथ हो गया और ये इसका सेंटर हो गया, ठीक है, ये आर हमने मान लिया। अब किसी टाइम के अंदर ये यहाँ से यहाँ पहुंच जाता है ये पार्टिकल, यहाँ जो टाइम था पी पॉइंट ले लें इसको तो जीरो था, ठीक है। जब टाइम आपके पास टी हो गया तो ये यहाँ पहुंच गया, तो ये भी आपके पास क्या है, रेडियस ही है, तो ये एरिया वेक्टर कहलाएगा, रेडियस वेक्टर कहलाएगा इसका। ठीक है, इसने जितना एंगल ट्रेस किया है वो एंगल क्या कहलाएगा, angular displacement कहलाएगा। ठीक है, angular displacement क्या होता है, ये होता है length of arc divide by radius of circle. ठीक है, अब लेंथ ऑफ आर्क क्या है, यहां से ले ले पी, इसको नाम दे दिया क्यू, इसको नाम दे दे, तो क्या हो जाएगा पी क्यू डिवाइड बाई ये क्या है आपके पास से आर हो गया। लेंथ ऑफ आर्क को इस प्रकार आर्क से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहाँ पे, तो angular displacement ये हो जाएगा। इसकी एसआई यूनिट क्या होती है, एसआई यूनिट angular displacement की रेडियन होती है। ठीक है, रेडियन इसकी एसआई यूनिट होती है। अगर आपसे कोई पूछ ले कि वन रेडियन किसके इक्वल होता है, तो क्या कहोगे, the angle subtended at the centre of a circle by an arc having length equal to radius of a circle. ठीक है, इस प्रकार से जैसे मान लिया कि ये एक सर्कल हो गया और ये इसका रेडियस हो गया, ये रेडियस वेक्टर जो हमारे पास आर हो गई, और ये एंगल बना लिया इसने, angular displacement थीटा बना लिया। ठीक है, तो ये जो आर्क है ना, ये आर्क कितनी हो जाए, रेडियस ऑफ ए सर्कल के बराबर हो जाए, तो उस टाइम हम कहेंगे कि हमारे पास जो एंगल है वो किसके बराबर होगा, वन रेडियन के बराबर होगा। ठीक है, ये भी हमारे पास वन होनी चाहिए और ये भी हमारे पास वन होनी चाहिए, तभी हमारे पास ये वन के बराबर होगा। तो जैसे आपको पता है टू पाई रेडियन होता है थ्री सिक्सटी के बराबर, और यहाँ से वन रेडियन अगर निकाले तो किसके इक्वल हो जाएगा, ये कट जाएगा यहाँ से एक सौ अस्सी, तो एक सौ अस्सी और पाई यहाँ आकर डिवाइड में आ जाएगा। पाई की वैल्यू क्या होती है, बाईस बटे सात होती है। इसको आप सोल्व करोगे तो वन रेडियन जो है ये आ जाएगा सत्तावन पॉइंट तीन डिग्री। ठीक है, एक रेडियन की वैल्यू होती है सत्तावन पॉइंट तीन डिग्री। अब एक बात ध्यान रखना बेटा कि जो angular displacement होता है वो एक वेक्टर का बिहेव करता है, ठीक है, जिसकी मैग्नीट्यूड बहुत स्मॉल होती है। यानी लिख देते हैं यहां पर angular displacement behaves like a vector. कब बिहेव करेगा? When its magnitude is very small. ठीक है, जिसकी मैग्नीट्यूड, जब इसकी मैग्नीट्यूड बहुत स्मॉल आ जाए तो उस टाइम angular displacement एक वेक्टर का बिहेव करेगा। कैसे? अब तो हमारे पास ये इस प्रकार से सर्कुलर फॉर्मेशन, यदि बहुत छोटा ले लें हम इसको, बहुत कम टाइम में ले लें, तो हमारे पास जैसे ये हो जाएगा यहाँ पर, यानी इसको ऐसे ले लें तो एक ये हो गया और एक यहाँ होगा, तो ये हमारे पास क्या होगा, एक स्ट्रेट लाइन आ जाएगी, यानी एक वेक्टर का बिहेव करेगा। इसलिए इसको क्या बोल देते हैं, so it is a pseudo vector. ठीक है, इसलिए इसको सूडो वेक्टर बोल देते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जो है वेक्टर एडिशन की, वो angular displacement की लार्ज वैल्यू के लिए पॉसिबल नहीं है, because the commutative property of vector addition is not valid for large value of angular displacement. ठीक है, इसलिए इसको सूडो वेक्टर बोल देते हैं। नेक्स्ट जो डेफिनेशन है वो है angular velocity. Angular velocity, angular velocity को ओमेगा से लिखते हैं। ठीक है, angular velocity होती है rate of change of angular displacement, rate of change of angular displacement. ठीक है, दैट इज ओमेगा जो होती है वो हमारे पास होती है थीटा बाई टी। ये हमारे पास इसकी एसआई यूनिट थीटा की क्या होती है, रेडियन, और टाइम की क्या होती है, सेकंड। तो क्या होगी, रेडियन पर सेकंड। ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। जैसे हमारे पास angular displacement थी, उसी तरह से angular velocity भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। इसकी डायरेक्शन हम कैसे फाइंड करेंगे, राइट हैंड स्क्रू रूल के अकॉर्डिंग। ठीक है, डायरेक्शन कैसे फाइंड करेंगे, राइट हैंड स्क्रू रूल, इसके अकॉर्डिंग हम डायरेक्शन फाइंड करेंगे। जैसे हमारे पास से किसी सर्कल के अंदर circular motion देखें, यदि वो एंटी क्लॉकवाइज है, इस प्रकार से एंटी क्लॉकवाइज मोशन है, तो उसके अंदर angular velocity है वो अपवर्ड डायरेक्शन में रहेगी। यहाँ पर क्या होगा, अपवर्ड डायरेक्शन, ठीक है। और इसी के साथ साथ angular displacement भी क्या होगा, अपवर्ड डायरेक्शन में होगा। और यदि मान लो एंड क्लॉकवाइज डायरेक्शन है circular motion की, तो डाउनवर्ड डायरेक्शन होगी angular velocity की, ठीक है। और डिस्प्लेसमेंट, जो angular displacement है उसकी भी डायरेक्शन क्या होगी, डाउनवर्ड डायरेक्शन होगी, ठीक है। तो ये हमारे पास है क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज केस के अंदर angular velocity की डायरेक्शन होगी, ठीक है। और ये डायरेक्शन बताया मैंने राइट हैंड स्क्रू रूल के अकॉर्डिंग हम फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि कर्ल जो है वो बताएँगे डायरेक्शन ऑफ रोटेशन, और जो थंब होगा वो क्या बताएगा इसके अंदर, वो angular velocity को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। तो इसको हम ये भी कह सकते हैं कि सिंपली जो है राइट हैंड रूल के अकॉर्डिंग या राइट हैंड स्क्रू रूल है उसके अकॉर्डिंग हम इसके डायरेक्शन बता सकते हैं। अब बात करते हैं time period, इसको हम टी में लेते हैं। जब एक कंप्लीट रोटेशन होता है, उस कंप्लीट रोटेशन में जितना टाइम लिया जाता है ऑब्जेक्ट के द्वारा, वो उसका time period कहलाता है। Time taken to complete one rotation by the object, ठीक है। इसको कैपिटल टी से लिखते हैं और इसकी जो एसआई यूनिट होती है वो क्या होती है, सेकंड, ठीक है। उसी तरह नेक्स्ट जो टर्म आ जाती है frequency. frequency को न्यू से लिखते हैं, कहीं कहीं जो है स्मॉल एफ से भी लिखा मिल सकता है आपको, ठीक है। वैसे मेनली इसको न्यू, वी जो होता है ना, वी को थोड़ा सा ऊपर से ऐसे मोड़ देते हैं, इसको बोलते हैं न्यू, ये प्रोनाउंसिएशन होता है इसका, ठीक है। तो यहाँ पर देखें तो frequency क्या होती है, number of rotation complete one second, एक सेकंड के अंदर कितना नंबर ऑफ रोटेशन हुआ है, that is one by T. हम कह सकते हैं number of rotation by an object in one second. एक सेकंड में ऑब्जेक्ट के द्वारा कितना नंबर ऑफ रोटेशन किया गया है वो क्या कहलाएगा, frequency कहलाएगी। इसकी यूनिट वो होती है हर्ट्ज, एच जेड, ठीक है, हर्ट्ज बोल दो या फिर पर सेकंड बोल दो, दोनों इसकी एसआई यूनिट होती है। ओके, डायमेंशन फार्मूला भी इसका निकाल सकते हो, क्योंकि न्यू हो गया आपके पास वन बाई टी के इक्वल और M zero L zero T का टी हो जाएगा, ऊपर जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा। ये इसका डायमेंशन फार्मूला हो जाएगा। एक छोटा सा रिलेशन है angular velocity, frequency और time period के अंदर, ठीक है, क्या रिलेशन है, ये रिलेशन बहुत जगह पर काम आता है। तो देखिए, जब एक कंप्लीट रिवोल्यूशन होता है फॉर वन कंप्लीट रिवोल्यूशन, तो एक कंप्लीट रिवोल्यूशन होता है तो उसके लिए angular displacement कितना होगा, टू पाई होगा, और टाइम हमारे पास कितना हो जाएगा, टोटल टाइम हो जाएगा, ठीक है। ओमेगा किसके बराबर होता है, ओमेगा होता है टू पाई बाई टी के बराबर, angular displacement और डिवाइड बाय टाइम हो जाएगा। ये हमारे पास angular velocity के बराबर हो गया। अब वन बाई टी को हम क्या लिख सकते हैं, वन बाई टी को हम लिख सकते हैं न्यू, तो ये क्या हो जाएगा, टू पाई न्यू। तो हमारे पास जो ओमेगा है उसका ये रिलेशन आ गया टू पाई बाई टी और एक आ गया आपके पास टू पाई न्यू, यानी omega is equal to two pi nu. ये हमारे पास रिलेशन हो जाएगा angular velocity, frequency और time period के अंदर, ठीक है। अब बात करते हैं इंस्टेंटेनियस angular velocity. इसको भी हम ओमेगा से डिनोट करते हैं, यानी किसी भी टाइम के अंदर वेलोसिटी अगर पूछ ली angular velocity तो वो उसकी इंस्टेंटेनियस angular velocity हो जाएगी। The angular velocity at any instant of time t, omega जैसे हो गया आपके पास, लिमिट लग जाएगी यहाँ पर delta t tends to zero, zero से कितना भी टाइम हो जाए तो ये angular displacement divide by time, या इसको हम कह सकते हैं d theta by d t. और डी थीटा का मतलब ये हो गया कि हमारे पास टाइम डेरिवेटिव है angular displacement का, और उसे हम इंस्टेंटेनियस angular velocity बोलते हैं, ठीक है।
अब बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है ये एग्जाम व्यू के according, relation between linear velocity and angular velocity. तो इसमें हमने क्या कर लिया कि एक ऑब्जेक्ट को कंसिडर कर लिया जो कि सर्कुलर पाथ में रोटेट करने लग रहा है इसमें, ठीक है, जिसमें angular velocity जो है वो ओमेगा है और linear velocity है वो v है और इसके साथ रेडियस है वो क्या है, r है। और इसने angular displacement जो ट्रेस आउट किया है delta theta delta t time के अंदर, ठीक है। तो ये मान ले हमारे पास जो ये लेंथ है यहाँ की, जो टोटल यहाँ से यहाँ तक की लेंथ है वो क्या है, डेल्टा एल लेंथ है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अगर linear velocity देखें तो किसके बराबर हो जाएगी, linear velocity वो होती है हमारे पास डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, यानी ये जो होगा displacement delta L length of arc जिसे कहें और डिवाइड बाय डेल्टा टी हो गया। और यहाँ से डेल्टा एल की अगर आप वैल्यू निकालोगे तो v इंटू डेल्टा टी हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से angular velocity अगर निकालोगे तो किसके बराबर हो जाएगी, angular velocity होती है ओमेगा और एंगल यानी angular displacement divide by time, तो वो हो जाएगी delta theta divide by delta t. इसको यहाँ लिख भी देते हैं, angular displacement divide by time हो जाएगा और ये सिंपली हो जाएगी हमारे पास डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम हो जाएगा, ठीक है। अब एंगल की अगर बात करें तो एंगल किसके बराबर होता है, एंगल होता है आर्क अपॉन में रेडियस, लेंथ ऑफ आर्क जो हो गई। तो यहाँ से angular displacement जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, length of arc delta L और रेडियस क्या है, आर है। और यहाँ से डेल्टा एल किसके बराबर आ गया, आर इंटू डेल्टा थीटा हो जाएगा, ठीक है। ये हमारे पास linear displacement और angular displacement के बीच में रिलेशन हो गया। अब देखिए ये जो डेल्टा एल है इसकी वैल्यू हम पहले निकाल चुके हैं, ये वैल्यू हम यहाँ पुट कर देते हैं, put value of delta L.
In first first equation में तो क्या हो जाएगा, v into delta t is equal to r into में डेल्टा थीटा, और यहाँ से v की वैल्यू निकालोगे तो r into delta theta divide by हो जाएगा डेल्टा t हो जाएगा। ये क्या है आपके पास है, delta theta divide by delta t, angular displacement है और डिवाइड बाई टाइम हो गया, तो ये हो जाएगा आपके पास से ओमेगा के इक्वल। ठीक है, तो v is equal to ये आ जाएगा r omega. ये रिलेशन है हमारे पास से linear velocity और ये है angular velocity. ठीक है, तो linear velocity हमारे पास किसके इक्वल आ गया, रेडियस ऑफ पाथ इनटू में angular velocity. इसको वेक्टर फॉर्म में कैसे लिखेंगे, इन वेक्टर फॉर्म, तो वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे v is equal to omega cross r, ये इसकी वेक्टर नोटेशन हो जाएगी। ओके, अब बात करते हैं कि यहाँ पर जो angular velocity है उसकी डायरेक्शन क्या हो जाएगी। तो देखिए angular velocity की डायरेक्शन जो हम बेसिकली राइट हैंड रूल के अकॉर्डिंग फाइंड करेंगे। जैसे हमारे पास कोई भी ऑब्जेक्ट है, मान लो वो इस प्रकार से जो ऐसे रोटेट करने लग रहा है इसमें, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करने लग रहा है, तो जिधर हमारा ये रोटेशन है ना उसके अलोंग हमने क्या करना पड़ेगा, अपने राइट हैंड की ये जो कर्ल है इनको ऐसे घुमाना पड़ेगा। मान लो वो एंटी क्लॉकवाइज ऐसे घूमने लग रहा है इस प्रकार, तो हम उसके अलोंग क्या करेंगे, कर्ल ऑफ फिंगर को ऐसे रोटेट करेंगे इस प्रकार से, और थंब है वो क्या बताएगा, वो डायरेक्शन बताएगा हमारी कि जो angular velocity की डायरेक्शन है वो किधर, हम इस प्रकार से जो है उनको घुमाएँगे उंगलियों को। ठीक है, तो ये कर्ल ऑफ फिंगर जो हमारी वो रोटेशन बताएँगे और थंब क्या बताएगा, डायरेक्शन ऑफ angular velocity, कि वो अपवर्ड होएगी या फिर वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में होएगी। ठीक है, circular motion के अंदर यानी कोई भी ऑब्जेक्ट जैसे इस प्रकार से circular motion में मूव करने लग रहा है, तो एक बात ध्यान रख लेना, किसी भी पॉइंट के ऊपर हम अगर उसकी डायरेक्शन फाइंड कर रहे हैं, मान लो यहाँ हमने फाइंड करनी, तो क्या करेंगे, इसके ऊपर टेंजेंट ड्रॉ करवा देंगे, और ये टेंजेंट क्या बताएगा, वेलोसिटी की डायरेक्शन बताएगा। अगर यहाँ पर है तो इसके ऊपर टेंजेंट ड्रॉ करवा देंगे इस प्रकार, ये वेलोसिटी की डायरेक्शन बता देगा। और यहाँ पर है तो इस पर टेंजेंट ड्रॉ करवा देंगे तो ये वेलोसिटी की डायरेक्शन बता देगा। और ऑब्जेक्ट अगर यहाँ है तो इसके ऊपर टेंजेंट ड्रॉ करवा दिया तो ये वेलोसिटी की डायरेक्शन बता देगा। ठीक है, ध्यान रखना circular motion में किसी भी पॉइंट के अलोंग हम टेंजेंट ड्रॉ करवा देते हैं तो वो linear velocity की डायरेक्शन हमें बता देगा। तो ये था हमारे पास linear velocity और angular velocity के बीच में रिलेशन। ठीक है, नेक्स्ट जो वीडियो रहेगा हमारा, उसमें हम एक्सेलरेशन के बारे में पढ़ेंगे, लीनियर एक्सेलरेशन, angular एक्सेलरेशन क्या होती है। Thank you.